ज्योतिष शास्त्र से जुड़े जितने भी लोग हैं, जो ज्योतिषाचार्य हैं, आपने देखा होगा कि इनकी कोई भी किताब आप पढ़ें, इनका कोई भी वीडियो आप देखें, तो ये घोड़े के नाल की बात ज़रूर करते हैं, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी में या ज्योतिष शास्त्र में घोड़े के नाल का बहुत ही महत्व है और इसका उपयोग अगर आप सही तरीके से कर लेते हैं तो फ्रेंड्स आपको बहुत बहुत फ़ायदे मिल सकते हैं। पहले तो मैं आपको बताऊं कि घोड़े की जो नाल है वह अलग-अलग फॉर्म्स में मिलती है। जैसे कि आपको घोड़े की नाल पूरी नाल भी मिल सकती है, या फिर आपको घोड़े के नाल की कील भी मिल सकती है, या फिर घोड़े के नाल का छल्ला भी आप बना सकते हैं, रिंग बनवा सकते हैं। तो कील के रूप में, रिंग के रूप में, या पूरे घोड़े की जो नाल है, इसका क्या इम्पोर्टेंस है हमारे लाइफ में? क्या सही में यह हमारी लाइफ को चेंज कर सकती है? कुछ अगर प्रॉब्लम चल रही है, अगर आपकी शनि की साढ़े साती चल रही है या शनि की महादशा चल रही है, तो क्या इसमें घोड़े की नाल का कुछ प्रभाव पड़ सकता है? तो आज मैं इसी बारे में आपसे बात करूंगा कि घोड़े के नाल का कि किस स्वरूप में आप प्रयोग करें, इसकी जो दिशा है वो कैसी होनी चाहिए। जहां आप लगा रहे हैं, ये तो यू शेप में होती है, तो इसको यू में लगाएं या उल्टा लगाएं या टेढ़ा लगाएं, या फिर किस कंडीशंस में आप इसके छल्ले का प्रयोग कर सकते हैं या कब इसकी कील बना सकते हैं। अगर आप घोड़े को नाल पहनाएं, मतलब आपकी तरफ से घोड़े को गिफ्ट करें नाल, तो उससे भी क्या फ़ायदे हो सकते हैं। कौन से रंग के घोड़े की नाल को हमें अपने घर पर लगाना चाहिए। इन सारी जो डाउट्स हैं इनको मैं क्लियर करने वाला हूं आज इस वीडियो में। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है और विस्तृत जानकारी चाहिए तो आपको एक ही काम करना है, वो ये है कि आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए मुद्दे पर आते हैं। आज हम बात करेंगे घोड़े की नाल की। आपने देखा होगा काफ़ी सारे जो बिजनेस एस्टैब्लिशमेंट्स हैं, दुकानें हैं या घर हैं, उसके बाहर लोग घोड़े की नाल लगाते हैं और काले घोड़े की नाल को सबसे उत्तम, सर्वोत्तम माना गया है। तो पहले मैं डायरेक्शन की बात करूं तो इसे यू शेप में लगाना है। अगर आप अपने घर के दरवाजे के बाहर लगा रहे हैं या फिर आपका कोई बिजनेस एस्टैब्लिशमेंट है या कोई व्यापार है, कोई दुकान है, कोई ऑफिस है, उसके बाहर आप लगा रहे हैं, तो हमेशा याद रखिए उसे यू शेप में लगाना है। ऐसा ना हो कि आपने कील के थ्रू लगाया है उसे और एक कील थोड़ी ढीली हो गई है और उसका डायरेक्शन चेंज हो गया है, इसका बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है। कभी वो चेंज होके उल्टी हो, उल्टा हो जाए उसकी डायरेक्शन या टेढ़ा मेढ़ा हो जाए तो इसे बहुत शुभ नहीं माना जाता है। इसलिए डायरेक्शन का हमेशा याद रखना है, यू शेप में लगाना है। हमेशा जो घोड़े की नाल का जो प्रयोग करना है वो काले घोड़े का ही होना चाहिए। हमारे एस्ट्रोलॉजी से जुड़े जो ज्योतिषाचार्य हैं उन्होंने हमेशा इस बात को कहा है, किताबों में भी लिखा हुआ है कि घोड़े की नाल काले घोड़े की ही होना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ कि कभी-कभी क्या होता है कि कुछ लोग झाड़ फूक करवा देते हैं या कुछ तंत्र मंत्र करवा देते हैं। जैसे मेरे एक मित्र हैं, उनके यहाँ क्या हो रहा था कि जब वो दुकान खोलते थे तो कुछ कंकु और कुछ चावल अक्षत पड़ा हुआ मिलता था या कोई पुड़िया मिलती थी इसमें कंकु होता था, और उनके साथ नेगेटिव नेगेटिव होने लगा। तो वो मेरे पास आए थे तो मैंने उनको कहा कि आप ये घोड़े की नाल लगाइए, इससे क्या होता है कि अगर कोई आपके दुश्मन है जो ऐसा तंत्र मंत्र करवा रहे हैं, वो जो इम्पैक्ट है उसका नलीफाई हो जाता है, मतलब उसका असर रहेगा ही नहीं। और देखिए कभी-कभी दुश्मन भी नहीं, हमारे खुद के लोग ही हमसे जलन खाते हैं। हमारे रिश्तेदार, हमारे परिवार के लोग जो हमारे प-, घर में नहीं रहते हैं समझिए, लेकिन हमारे आस पड़ोस में हैं या हमारे शहर में आसपास हैं, वो हमारी प्रगति से जलने लगते हैं। आपने कार खरीदी, नया ऑफिस खरीदा, नया घर खरीदा, ऐसे तो वो प्रोग्राम्स में आएंगे पर मन ही मन में कुढ़ते रहते हैं। कहते हैं ना कि गैरों में तो कहाँ दम था, हमें तो अपनों ने ही लूटा। ये बात सच है, स्पेशली अपने कंट्री भारत में। तो ऐसे लोग अगर कोई झाड़ फूक करवा रहे हैं, तंत्र मंत्र करवा रहे हैं, तो अगर आप ये यू शेप में घोड़े की नाल, काले घोड़े की नाल लगा देते हैं तो उसका इम्पैक्ट बिल्कुल नलीफाई हो जाएगा। और कभी-कभी क्या होता है, प्रेत आत्माओं का, भूत प्रेत का असर भी हो सकता है। कोई घर आपने नया लिया है और आपने वास्तु तो करवाया उसमें ठीक से, लेकिन हो सकता है कि आपने उसे सेकेंड हैंड लिया हो, किसी से ख़रीदा हो, किसी व्यक्ति की मृत्यु हुई हो, या कोई इंसान जो है उसके बहुत ख़राब दिन रहे हो, किसी ने सुसाइड कर लिया हो, या नॉर्मली भी अगर कोई भूत प्रेत का वास है उस घर में या ऑफिस में, तो ये आपके जीवन में काफ़ी मुश्किलें पैदा कर सकता है। इसलिए घोड़े की नाल अगर आप लगा देंगे यू शेप में तो वो इन शक्तियों को निष्क्रिय कर देगा। आपने देखा होगा कि आपके घर पर जो बच्चे हैं और जो बूढ़े हैं, वृद्ध लोग हैं, ये कभी-कभी बहुत चिड़चिड़े स्वभाव के हो जाते हैं। बच्चों का आपने देखा होगा कि आसपास के बच्चों से लड़ाई करके आता है, वो पढ़ाई ठीक से कर नहीं रहा है, आपकी बात नहीं मान रहा है और बहुत ही गुस्सैल स्वभाव का हो गया है, गाली गलौज कर रहा है, सारे बुरे कार्य कर रहा है। तो ऐसे में क्या करना है, अगर आप किसी आभूषण स्टोर पे जाएंगे, ज्वेलर की दुकान पे जाएंगे या किसी अच्छे ज्योतिषाचार्य के पास जाएंगे और उनसे मांगेंगे तो वो आपको छल्ला दे देंगे। घोड़े के नाल से बना हुआ छल्ला आता है, वो अगर आप बच्चों को मिडिल फिंगर जो रिंग फिंगर है उस पर पहना देंगे, या घर पे कोई भी बच्चे हो, बूढ़े हो या किसी भी एज ग्रुप के इंसान हैं, उनका क्रोध बहुत ज़्यादा रहता है, वो गलत दिशा में चल रहे हैं, तो फिर आप उन्हें छल्ला पहना के देखिए, आपको बहुत बहुत फ़ायदा मिलेगा। और आपको ध्यान रखना है कि एक और बात मैं आपको बताऊं कि ये आखिर घोड़े की जो नाल होती है, ये घोड़े को क्यों पहनाया जाता है, जिससे कि घोड़े को सेफ्टी मिले, उसके पाँव पर चोट न पहुंचे। घोड़े की प्रोटेक्शन जैसे ये घोड़े की नाल करती है, ऐसे ही काले घोड़े की नाल आपके जीवन की प्रोटेक्शन कर सकती है। इसलिए आपको इसका प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स कि हमारे घर में हमारे परिवार के कोई सदस्य होते हैं, उनकी तबीयत ख़राब रहती है, हमेशा ख़राब रहती है, जिसे हम लोग कहते हैं क्रॉनिक डिजीज़। ऐसी डिजीज़ हो जाती है, हम डॉक्टरी इलाज करा रहे हैं, आयुर्वेदा का इलाज कराया और हर तरीके का इलाज करा के देख लिया, थोड़ी सी भी रिकवरी नहीं आ रही है। तो एक कार्य कर सकते हैं आप, फिर आपको कहीं ना कहीं से लाना पड़ेगा, ज्योतिषाचार्य से या ज्वेलरी की दुकान पे भी मिल सकता है, या जहाँ पे ये सब वास्तु से रिलेटेड सामान मिलता है वहाँ से मिल जाएगा। घोड़े की नाल की कील मिलेगी, या बनवा लीजिए घोड़े की नाल की कील, और चार कील लानी है। और जिस बेड पर वो इंसान सोता है, जिनकी तबीयत हमेशा ख़राब रहती है, उनके बेड के नीचे जो चार पहिए हैं उन पर इस कील को ठुकवा देना है। और फिर देखिए, ये रामबाण है, ये एक टोटका रामबाण टोटका है। अगर इसको आप करवा देंगे, इंस्टेंट आप देखेंगे कि तबीयत ठीक होने लगेगी। घोड़े की नाल से आपको इतने सारे फ़ायदे हो सकते हैं, तो आपको भी घोड़े को भी थैंक्स करना चाहिए। और कहीं काला घोड़ा है अगर आसपास, कोई ऐसा अस्तबल है या स्टेबल है, आपके आसपास कोई काला घोड़ा है, शादियों में प्रयोग होता है जनरली भी, घोड़ा है या घोड़ी है, तो आप एक कार्य कर सकते हैं कि नया घोड़े का नाल बनवा कर उस घोड़े को गिफ्ट कर सकते हैं। इससे भी काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। इससे दुर्भाग्य और निर्धनता आपके घर से कोसों कोसों दूर भाग जाएगी और संपन्नता और सुपर सक्सेस आपके गले लग जाएगी। इसलिए आप ज़रूर ट्राई करिए। आजकल विदेशों में भी लोग इसे ट्राई कर रहे हैं। एक्चुअली प्रॉब्लम हमारा यही रहता है कि जब तक अंग्रेज़ हमको नहीं बोलेगा तब तक हम मानते ही नहीं हैं। श्री कृष्ण भगवान ने युधिष्ठिर को vastushastra और एस्ट्रोलॉजी के बारे में ज्योतिष ज्ञान दिया था, ज्योतिष शास्त्र के बारे में ज्ञान दिया है। श्री कृष्ण भगवान को तो हम मानते हैं पर इन चीज़ों को मानते नहीं हैं। तो ये ध्यान रखना है कि अंग्रेज़ मानेगा तभी हम मानेंगे, ऐसा मत करिए, उससे पहले ही मानिए। ये हमारी धरोहर है, हमारे संस्कार में है, हमारे धर्म में है। इसको ज़रूर ज़रूर मानिए, इन टिप्स को फॉलो करिए। और कोई प्रश्न हो तो आप मुझे यूट्यूब कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको जल्दी मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, टेक केयर।